अच्छा तो ये माया वी नाग राज है इसी लिए इसका नाम पंचपन है अरे ये तो घातक वे शुगर रहा है इसके वेशका इतना प्रभा इसके वेशका इतना प्रभा तुम बनोगे मेरे म्रिट्यू दाता उच्छे थे देखते हैं अरे मैं यहां हूँ तुम वहां कहां देख रहे हो अरे यहां पर यहां पर मैं यहां हूँ अरे मैं यहां हूँ अरे अरे तुम्हारे नेत्र खराब हो गए हैं मैं यहां पर हूँ क्या हुआ पंच्पन शेथिल हो गए हो थोड़ा विश्राम कर लो क्या हूँ प्रेयाश करो हुआ जिखने रुखन Luis और शेथिल हारो बैन क्य Mitsubla को की हो गए हो गार प्रूरा क्युक्य कि हुए यह तो आप पांचों भन से बेशुगर रहा है यह वराज पांचों वाले बयानक नाख से लड़ रहे हैं मुझे शीक्रती शीक्र महाराज को सुचित करना चाहिए यह पांच पन वाला भयानक नाख कहां से आगया सुमेरू में हो सकता है इसी ने नदी के जल को विशैला किया कहीं कोई आसुरी माया या शक्ति तो नहीं है वो हो सकता है मंत्री जी हम स्यानिकों को शिक्र लेकर चलिए जी माराज सेवक तुम जाकर मारानी को सुचित करो चलिए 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 माराज विश मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ तुम्हारे विश ते मुझे कुछ भी नहीं हुआ कि इससे पहले ये मेरे मित्रों पर आक्रिमंण करें मुझे कुछ करना ही होगा पंच्पान अब तुम्हे देना ही होगा पंच्पान अब तुम्हे देना ही होगा ये पंच्पान तो भाग रहा है पंच्पान काहा गया पंच्पान हनुबान युवराज हनुबान युवराज पुत रहनमान, तुम कुशल तो हो कहा गया वो भयानक नाग पिताश्री, वो नाग तो पहले ही भाग गया उसने ही पूरी नदी में विश्वेल आया था कहा जा सकता है मंद्री जी, कहा गया होगा वो भयानक नाग महाराज, ये कहना तो कठिन होगा वो मायावी नाग अपने घातक विश्व से यदि पूरी नदी को विशाक्त कर सकता है तो कहीं भी अपना विश फैला कर महा विनाश फैला सकता है हमें उसे शिग्र पकड़ना होगा अधिक दूर नहीं गया होगा वो हाँ महाराज, हमें शिग्र ही उस नाग को ढूंडना होगा हाँ, हम सब अलग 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 टुग्रियों में बटकर उस नाग को ढूंडेंगे लेकिन उस से पहले, हमें इन बालगोंको सुरक्षित्तान पर पहुचाना होगा सैनिक, जी महाराज इन बालगों को शिग्र लेकर राजभवन जाओ जी महाराज और सचेत रहना वो ना कहीं भी छिपा हो ज़कता है जी महाराज मंत्री जी आप हन्वान और दो सैनिकों को लेकर उस दिशा में जाईए जी महाराज और दो सैनिक इस दिशा में जाईए आप और अन्य सैनिक मेरे साथ उस दिशा में आईए जिसे भी वो नाग दिखेगा वो एक संकितिक ध्वनी करेगा हम सब वहाँ साथ पहुचकर उसके विरुद लड़ेंगे जी महाराज चलिए जी महाराज आईए यू राज चलिए चलो सैनी को चलो कारिय करने का समय आ गया है अब तुम सब भी विश फैलाने योग्य हो गये हो जाओ और सारे सुमेरु वासियों को विशात कर दो अधीन बना दो मेरा हनुमान के परिवार के सभी सदस्यों को भी विशाला कर दो जाओ अब शीक रही हनुमान के अपने भी हो जाएंगे विशाप्त अब तुम किस किस से लड़ोगे हनुमान अब आएगा अनंद बल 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 पंचफन बल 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 हनुमान के जिन में तो परिविश गिरा था उन सब को राजभावन भेजा गया है अब तुम उन से वहाँ अपने काय करा सकते हो बल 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 क्या अशुरी ना पाँचपन वाला हाँ हनुमान के में तुछ बहुत भैबी दिखाई दे रहे हैं अन्जना इस्तीती में उन्हें अखिला नहीं छोड़ सकते है मा आप इन्हें हनुमान के कक्ष मिले जाए मैं इनके भूजन का प्रबंद करती हूं हाओ बच्चो हाँ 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 अवस्य ही हैं कहीं चीपा होगा भूठा हाँ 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 ढूंड़ उसे वो चाहां कहीं भी हो बचके नहीं जाना चाहिए पकलो उसे हाँ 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 यह देखिए महाराज एक और से कुछली हुई घास ना गावश ही इसे दिशा में गया होगा हाँ देखते हैं कहां छुपा बैठा है वो चलो देखते हैं चली महाराज सर्प की गंध आ रही है मुझी वो यहीं कहीं होना चाहिए महाराज ए मायाविनाग कहां चिपाए तू यदि साह से तो सामने आओ और युद्विकर महाराज वो यहीं कहीं है बच नहीं सकता वो चलो इस तरह ढूणने से तो अच्छा है कि एक सेनिक व्रिक्ष पर चड़कर देखे तो हम एक बार में दूर तक का पता लगा सकते हैं अरे यूराज आप नहीं मैंने कहा कोई सेनिक कोई बातनी मंत्री जी मैं शीख्रिता से चड़ सकता हूं मंत्री जी उस दिशा में कुछ हल चल हो रही है अभी तक चलिए अरे मुक्या जी आप इन सब लोगों को लेकर कहां जा रहे हैं पंसफन नाम का एक बयानक साप इस वन में घुम रहा है और आप सब लोग संकट में पढ़ सकते हैं चलिए आईए आप सब लोग मेरे साथ आईए इस ओर आईए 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 झाल झाल यही उचित समय है आक्रमन करने का अब तुम सब को भैबीत होने की कोई आवशक्ता नहीं है राजभवन में हो तुम सब इस तरफ अवश्य हो सकता है वो वेश्यला नाग आएए मंत्री जी यह सब ऐसे क्यों दिखाई दे रहा है क्या हुआ तुम सब लोग रुख क्यों गए आवश्य हुआ ओ। यहीं हुआ है। यहुआ है। यहीज है। यहीज है। इनके नेत्र तो सर्ब जैसे दिखाई दे रहे है अवश्य ही ये पंचभन के विश का प्रभाव है अर्थात पंचभन के विश से इनकी मृत्यू नहीं हुई अपीतु ये उसके अधीन हो गए और अब उसका विश ये अन्य लोगों में भेला रहे हैं तुम कौन हो यहां क्या कर रहे हो यहां पांचभनों वाला माया विना घूम रहा है तुम्हारे प्राण संकिट में पड़ सकते हैं हां मैंने भी देखा था मुझे पता है वो इससे मैं कहां होगा तुम जानते हो कहां है वो शीगरी बताओ यह मिर्सा शलोग से निको कर दो रुक जाओ पंच फंद तुम्हारी सच्चाई हमें मालुम चल चुकी है कहां जा रहे हो सैनेक मेरी गदलाओ को स्द़शना रचार रचाई अजाई थार अजाई युझ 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 झाल झाल कि यह विश्क प्रभाव में है इसलिए मुझ पर आक्रमन करने के लिए ततपर है किन्तु यह मेरे प्रजाजन है इसलिए मैं एक शती नहीं पहुंचा सकता हूं क्या करूं पहले तो मुझे इन सब के बीच से निकलना होगा झाल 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 इन्हें औरों के संपर्क में आने से बचाना होगा ये गाधा माहबली हनुमत की पुझकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनन दल्य राम जै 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 माहबली हनुमान कठिन परीक्षा के पन में हनुमत ले ते थैरिसे का निर्दोश जनों के गश्ट निवारण लो बन गई रसी कर ते रक्षित अपने जनों को बिना दिये कोई आधात युगती की शक्ती से हनुमत देतेते हैं बल को मात ये का था माहबली हनुमत की पुझकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनन दल्य राम जै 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 माहबली हनुमान जै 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 रगुनन दल्य राम मेरे पास कोई और उपाई नहीं था आप सबको रोकने का कि अगर मैं आप सबको यहां पर नहीं बानता तो अन्य नगर्वासी भी संकट में पड़ जाते कि अब आप सब यहीं रहिए मैं आपके उपचार की व्यवस्था करता हूं कि इनके नेत्र पहले ऐसे नहीं थे विश्याक्त होने के कारण ऐसा हुआ है कि मेरे मित्र भी ऐसे हो गए थे बंचभन में उलजे रहने के कारण मैं उन पर ध्यान नहीं दे पाया मैंने तो उन्हें राजभवन अर्थात राजभवन में भी संकट आ सकता है मेरी मा और नानी पर भी मुझे वहाँ पर जाना ही होगा अरे ये तो मेरे जैसे ही दिख रहे हैं पंचभन किया क्या माननी होगी इन्हें चुलाना होगा तुम सब कुछ खापी लो तो तुम्हारा मन भी शांत हो जाएगा और भै भी दूर हो जाएगा ये कुछ असामन इसे क्यों लग रहे हैं हो सकता है ना कब है अब तक इनके मन से गया नहीं ही ये क्या हुआ तुम सब को क्या हुआ। पंच फन के विश्का प्रभाल इन्हें रोकना होगा कर दो अब कि यह तो मुझे त्रही कर रहा है पंच मैं अपने मिट्थियों का आवान कर रहा हो मा अब हनुमान के मित्रों के साथ यहां कुछ विशेश बात है आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है क्या हुआ मा सब ठीक तो है अब होगा सब ठीक मा यह क्या कर रहे हैं आप कि अब है कि अब है कि यह अनुमान के मित्र वन से आये हैं लगता है उस नाग ने विशाक्त कर दिया है जब आये थे तो असामान्य लग रहे थे और मा को इन भलकों ने अब अश्य ही मा भी विश के प्रभाव में ही है मुझे शीग्रे ही कुछ करना होगा अन्यता ये मुझे भी कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कि अब मा को कैसे रोख इन्हें चोट लग गई तो कि रोख जाहिए नानी आप विश्च के प्रभाव में हैं आप मा के पास मत आएए पन्च फन्टा खन्प्रभाव नानी को भी किया विशात मा की रक्षा है तू हनुमत आये जब हुआ अब चलिये यहां से मा आएए अब तुम सब मेरे वश में हो और कैसरे शेगरी तुमारा पुत्र भी मेरे वश में होगा और तब तया करूँगा मैं तुम दोनों पर मक्त कर दूँगा मैं तुम्हें मक्त कर दूँगा इस संसार से अंत कर दूँगा मैं तुम दोनों पिता पुत्र का अतिबल लेकर आता ही होगा हनुमान को तुम दोनों कांत उसके बाद सुमेर उकांत तो मेरे दास ही कर देंगे यही तो मेरा परमलक्ष है नानीमल विशाक्त हो गई और तुम्हारे सभी मित्र भी उनको ग्यात ही नहीं है कि वो क्या कर रहें यदि उन्हें को कुछ नहीं करेंगे और आप भी जिन्ता मत करिए हमारे राजवियत जी मेरे मित्रों का उपचार भी कर देंगे और नानी भी स्वस्थ हो जाएँगी हनुमा, उत्र, तुमने मेरे रक्षा की, अपनी मा के प्राण बचा है, नानी की चिंता है तुम्हें, और तुम अपने मित्रों को स्वस्त करने की सोच रहे हैं। अब सच में लगता है, कि तुम बड़े हो गया है। यह सब आपकी दी हुई सीख और आपके द्वारा दिये ओहे संसकार के कारण ही संभव हो पाया है। मा, यदि आप मेरे साथ हैं, तो मैं संसार में कुछ भी प्राप्त कर सकता हूं। बस आप मुझे छोड़ कर मत जाना। मा, यह सब जो हो रहा है ना, उस पंचभन नाक का किया हुआ है। ना जाने क्यों वो हमारे सुमेरू का बिनाश करना चाहता है। हमारे सुमेरू राज्य की सुक्सम्रिधी देख कर ही तो सब इस पर बुरी दृष्टी डालते है। किन्तु मैं यूराज हूँ यहां का। मेरा कर्तव्य है राज्य की रक्षा करना। किन्तु यह तो पताओ, वन में क्या हो। मा... क करेंकि की यह तो तुम्हारे पताश्री काहाँ है। तो तुम्हारे साथ ही गये थी। बल बल... हम? बल बल.. बल.. बल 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 ओहो अतीबल सिर्फ बल बल करते रहोगे यह आगे कुछ बताओगे भी कि तुम क्या कहना चाहते हो महाराज किसी को वो वो पंचपल क्या हुआ पिताश्री को वो महाराज को उठा कर लेगया है पल बल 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 महाराज को भी विशाथ कर दिया है उस तस्कुन ने एब बगवान यह क्या होगे है क्या करूं ले मैं करूंगा मा मैं लाओंगा पिताश्री को सुरक्षित कर दो कर दो भी किसी ने sam हाँ, पुत्र, अब तुम ही सभी को और अपने पिताश्री को इस संकट से बचा सकते हो जाओ, पुत्र और जाकर प्रभावीन कर दो उस दुष्ट अंच फन को मेरा आशिरवाद है तुम्हें तिचाही भवा हाँ, अनुमान, तुम कर सकते हो, मैं तुमारे साथ ही मुझे पता है, हनुमान, वो पन पन नाग महाराज को कहा लेकर गया है चलो, चलो मेरे साथ मुझे आशिरवाद दीचे मा सब पर आम तपस्वी राजा तिनके काज सकल तुम साजा और मनोरत जो कोई रावे सोई अमिकी जीव रभावे हाँ, अनुमान, चलो शिक्र चलो हनमान, अत्यी शिक्र, वहाँ तुम्हारे पिताश्री प्रतिक्छा कर रहे है, चलो चलो कर रहे है, चलो कर रहे है, तक रहे हैं। आओ अधीबल रुक क्यों गए बीतर चलो मैं भीतर में जाओंगा मुझे बहुत पहल लग रहा है देखो देखो मीचा बहुत अंधिरा है हुआ है है नहीं है झाल झाल चल चाहिए चल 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 चाहिए चल चल चाहिए सेडिका जल ले कराँ जल चाहिए जल चाहिए आस लगी है पहाँ झाढ झाल झाल यह सो क्या हो रहे है महारानी जी? महारानी जी, हमारी यह मननेता है कि दोना आतों पर दिया जला कर आज की दिन शियु जी की पूजा करेंगे तो उसकी इच्छा वश्य पुर्यू आज? क्यों, आज क्या है ऐसा? आज पुर्णी महारानी जी पुर्णी महारानी जी? मेरे युवराज की सुरक्षा कीचे इस संदेरे में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है पंच फन पांच फन वाला मायावी नाग पांच नाग मणिया जिसकी आसुरी शक्ती का स्तोत्र है जिसके पांच फनों से उस्सरजित विश्ष मनुष्य के मस्तिश को विक्रित करके उसे अपना दास बना लेता और यदी वो चाहे तो उसके प्राण ले सकता उसे कंकाल बना सकता उसे बस्म कर सकता उसे लंकेश रावन ने सुमेरू भेजा हनुमान और सुमेरू वासियों का विनाश करने के लिए और उसने आते ही अपनी विनाश लीला आरंब कर दी नदी के जल को विशैला कर दिया मुखिया और सुमेरू वासियों को विशाक्त करके अपना दास बना लिया तब सुमेरू वासियों को जल उप्रब्ट कराने के लिए हनुमान ने अपनी दिव्वे शक्ती से पुवा मना दिया इधर अंजना चिंतित थी अज इंद्र ने अंजना को केवल पूर्णिमा तक का समय दिया था। उसके पश्चाद अंजना को सब कुछ छोड़ कर वापिस स्वर्ग लोक लोटना था। पंचपन ने अतिबल को भेज कर हनुमान को बुलवा तो लिया। किन्तु पंचपन को हनुमान की शक्तियों का अन हनुमान की वज्र समान दे पर पंचपन के विश का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। और अंतित है उसे अपने प्राण बजा कर भागना पड़ा। किन्तु इस युद में हनुमान के मित्र विश के प्रभाव में आ गए। और उधर महराज केशरी अपने मंत्री, सेनापती और अन्य सैनिकों के साथ पंचपन को ढूने निकल पड़े। इधर पंचपन ने भी विशाक्त हुए सुमेरु वासियों को आकरमन के लिए भेज दिया। देखते ही देखते विशाक्त हुए सुमेरु वासियों ने उन सब पर आकरमन करके उनको भी विशाक्त कर दिया। हनुमान ने कुछ गामवासियों को तो बान दिया, किन्तु महाराज केशरी व अन्यों को पंचफन ने अपने विश के प्रभाव से अपना दास बना लिया। हनुमान के विशाक्त हुए मित्रों ने नानी को भी विशाक्त कर दिया, उन सब ने अंजना पर भी आक्रमण कर दिया. इंटू हनुमान ने अपनी माँ को बचा लिया, पंजफन ने पुने चाल खेली और अतीबल को कहकर माहराज केसरी के बहांने हनुमान को पुने बुलाया प्रभू, इस पंजफन ने तो भायानक विनाश लीला मचा रखी थी हाँ प्रिये इस बार हनुमान के विरुध उसने बहुत भयंकर व्यू रचना बना रखी थी जिस जाल में हनुमान को उल्जाना था उसकी कल्पना तो स्वयम हनुमान ने भी नहीं की थी किन्तु इसी महा लीला से ही हनुमान का महा कल्यानकारी नाग में खलावतार हुआ इस संदेरे में तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है वाहतिबल वाह अनुमान को मेरे चंगुल में लेही आए अब होगा तुम्हारा अन्त हनुमान क्यों धक्का लगा सुनकर हाँ अतिवल मेरे साथ मिला हुआ है अब हाँ धक्का नहीं तो मुझे तो पहले ही ग्यात हो चुका था कि यह अतिवल तुम्हारे साथ है अनुमान नजाने कितने ही जी चलतुओं कि हाथ्या की है इसने इसे छोड़ना मत दंडित करो दंडित करो इसने अतिवल को इतना कुछ कैसे ग्यात है इसके बारे में ब्राम हुआ है तुम्हें पंच्पन अतिवल मुझे यहां नहीं लाया है मैं अपनी इच्छा से आया हूं यहां पर हुआ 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 nostु ह Coke हुआ हुआ झाल झाल प्रुकॉ रुकॉ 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 तुम लोग नहीं अनुमान को तो मेरा एक विशेश आज्याकारी दास मारेगा केश्री प्रुकॉ प्रुकॉ ठेहर जाओ मेरे निकट मताओ ठेहर जाओ मेरे निकट मताओ अब लगा धक्का तुम्हें तुम्हारे पितश्री मेरे अधीन है अब मेरे आज्याकारी दास और अब देखना कैसे तुम भी मेरी आज्या मानते हो अब सुनो तुम्हारी देह पर विश्व का प्रभाव नहीं पड़ा किम्तु विश्व देह के भीतर चला गया तु अगनी से अप्रभावित रहते हो तुम किन्तु जब लावा दे के भीतर गया था तब तुम पर लावा का प्रभाव तो पड़ा ही था है ना तिवल बल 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 अब तुम अपने पिता श्री के हाथों पियोगे ये विश्व मेरा युगों पुराना विश्व यविश्व का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमान ये विश्व का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमान पिता श्री भी पंचपन के विश्व के प्रभाव में आ गए अतिबल तुम तो बता रहे थे कि हनुमान अपने माता पिता का आग्या कारे पुत्र है किन्तो ये तो अपने पिता की आग्या ही नहीं मान रहा ये विश्व का प्याला ग्रहन करो पुत्र हनुमान लो पुत्र खीर का ओं? पिता श्री मैं आपकी हर आग्या का पालन करूंगा पिता श्री मैं आपकी हर आग्या का पालन करूंगा अब पुत्र को स्वायम अपने हाथों से विश्व बिलाएंगे पिता श्री अब अपने पुत्र को सुयम अपने हाथों से विश पिलाएंगे पिताश्री है ये गाथा बाहा भली हनुमत की रुचिकण लीला राम बगत की जै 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 रग नंदल राम महादेव ने स्रिष्टी की रक्षा हे तु किया था विश्व का पाल बिटा के सरी विश्व अधीन है नहीं है अपने पूत्र का भाल हनुमत है आक्या कारी विश्व पी कर रखते पिता का मान प्रजा और पिता की रक्षा को कट पर्थ महाबली हनुमान ये काना महाबली हनुमत की दुछिकलीला राम बगत की जै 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 रगुनंदल राम माबली हनुमान जै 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 रगुनंदल राम जै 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 माबली हनुमान माँ हनुमान मेरा लाई हे प्रभू सुमेरू के सभी वासियों के रक्षा करन। अब तुम पीछे हड़ जाओ के सरी तुम्हारा कारियत समाब्द हुआ। अब तुमारी वर्दानी शक्तियां भी तुम्हें नहीं बचा पाएंगी। अब होगा तुम्हारा अंत हनुमान। अंत होगा तुम्हारे पिता श्री का। अंत होगा सारे सुमेरू वासियों का। विनाश। महा विनाश। मेरे दासों जाओ। विनाश कर दो सबका। अंत कर दो सबका। हाहाकार मचा दो पूरे सुमेरू में। मैं पंचपन को ऐसा नहीं करने दूंगा किस पर हाथ उठाओगे किस पर प्रहार करोगे मुझ पर या अपने पिता श्री पर तुम कुछ नहीं कर पाओगे हनुमान मेरा विष्ट तुमारे प्राण हर लेगा यहां तुम मरोगे और वहां तुमारे राजभवन में मेरे दास उसी और बढ़ रहे हैं तुम्हारी नानी को मारेंगे तुम्हारी मा को भी मार डालेंगे कोई नहीं बचगा राजभवन में हनुमान एक बार तुमने मुझे परास्त किया था किन्तु अंतिम विजय तो मेरी ही होगी हाँ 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 महारानी जी विशाक नगर वाजी भवन की ओर आ रहे है तुम सब दर्वाजे और खिड़किया ठीक से बंद कर दो जी महारानी जी प्रभू इस अंकट को हरू मेरे स्वामी साकुषर और हनुमान पुत्र विजय हो बस हनुमान कुछ अंतिम पल बचे हैं अपने माता पिता का समारान कर लो कर लो कर लो मात पिता की सीख को हनुमान करते हैं धाउन इच्छा शक्ति का संचैकर विश्कोलिया हनुमत ने नात जे गाथा माभली हनुमत की रुचिकल लीला राम बगत की जै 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 रगुनन दल्य नाम जै जै माभली हनुमान नहाद कर दोने तरह पाला को लिगा विटे हुआ हुआ है। क्या करूं इस्थिती तो बिगड़ती ही जारी है कहां छुप गए पंच्पन सामने आकर सामना करो अजीम माया विशक्ति प्राप्त हो चुकी है इन मनियों से अब मानव रुप में ही तुम्हारा सामना करूंगा हनुमान आ रहा हूं मैं मेरे दाजों आक्रमन कर दो हनुमान पर मैंने क्षटी भी नहीं पहुंचा सकता और इन्हें रोपना भी आविशक्त है काल ही मुझे कुछ करना होगा यह क्या कर रहा है अनुमान मैंने लता से बांदेप हूं यह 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 लता फेरिया आगे नहीं बढ़ पाएंगे क्या कर रहा है इससे मारानी जी वो किसी भी खशन यहां आ सकते हैं क्या कर रफ़नों संय अख़कर रफ़ना कको मैंना कहा है कर राव फा पुरा कर रृण आप लोग मुझे क्षॉमा कर दीचिये पीछे से वार करता है कायर पीछे से वार करने वाले एक योध्धा को ये शोभा नहीं देता फिर लुक्त हो गया ये अब तू कहीं भी छुपले मैं तुझे धून निकालूंगा करत् हो, घज स्कुपले भी छत्ता करता है दूलयाओे मेरा प्रूतार वे लेंगी हैं मेरा वेंगी हैं मेरा वेंगी हरा। खाल भाल… हूँ... इन पांच मनियों में ही कुछ है जो पंचपन के साहता कर रहा है हम इसके पंचपन से निकले हुए पांच भेन प्रकार के विश का रंग और इन पांच मनियों का रंग समान है इसका अर्थ है कि इस पंचपन के हर एक भन का संबंध एक मनी से है इन्हें नश्ट कर दूं तो कि तुझे दंड दूंगा हनुमान मेरे दासों हनुमान के पिता केसरी का अंत कर डालो कि मौट डालो इसे पिता श्री को बचाने के लिए तुम्हें पहले हैं पिता श्री को बचाने के लिए तुम्हें पहले मुझे मारना होगा अंत करना होगा मेरा जामना करना होगा मेरा तब तुम उन तक महुच बाओगे अनुमान यह तो पिता श्री के समीप पॉंच रहे हैं मुझे शीग रही कुछ करना होगा बंच पॉंग बंच पॉंग बंच पॉंग बंच पॉंग यह पिर से सर्प बन गया यह पिर से सर्प बन गया यह मनिया देखता हूँ क्या होता है झाह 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 मखर कुछ मा, बीचे हटचाई, बीचे हटचाई है मा मारे कि पुल्GUऴ काम, बीचे है आए है म महाचा ख्याइ gamma मैं अख्याच़ पूमकम और पुल्झाई एंग ज людей में बीचे है ड inlet फो वान उतल पंचपन की पांच मणिया तो यह मणिया ही है इसकी शक्ति का रहस्य लगता है इसके प्राण भी इन पांच मणियों में ही बसे हैं जय हनुमान ग्यान गुण सागर बुद्धि के है ये भंडार बुद्धि की शक्ति से करते पंचपन की मणियों परवार पंचपन तुम्हारी ये मणिया तुम्हें अब कोई शक्ति नहीं दे पाएंगी पंचपन इन पांच मणियों के साथ ही तुम्हारा अंत होगा अब केवल तुम्हारी अंतिम मनी ही बची है पंचपन इसके समाप्त होते ही तुम भी समाप्त हो जाओगे पनुमान पंचपन की मा हूँ मेरे पुत्र के प्राण मत हरो शमा करतो इसे यह सब इसके आशुरी वृत्ति के कारण हुआ है मैं आपको वचन देती हूँ मेरा पुत्र आशुरी वृत्ति त्याग देगा और अब वो किसी को कश्ट भी नहीं पहुचाएगा अगर आप यह मणी तोड़ देंगे ना तो मेरे पुत्र के मिन्त्यो हो जाएगी यह पुत्र है मेरा और एक मा कैसे अपने आखों के समख्ष अपने पुत्र को मरते हुए देख सकती है अगर आपको दंड देना है तो मुझे दीजिये मेरे पुत्र को जोड़ दीजिये प्रष्ट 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 यह गाथा महावली हनुमत की रुजिकर लीलाज़ महादेव का नाग है भूषन कहलाते वो भूजंग भूषन शिव अंश महावली हनुमान करते हैं पंच भन को धारण नाग मेखला थारी हनुमत का अदभुत अनुपम ये रूप पूजेगा संसार नित दिन नाग मेखला हनुमत रूप नाग यग्यो पवीताय प्रवलाय नमोस्तुते नाग यग्यो पवीताय प्रवलाय नमोस्तुते नाग यग्यो पवीताय प्रवलाय नमोस्तुते आपके मेरे पुत्र को शमा ही नहीं किया अपितु उसे अपने देह का अभूशन भी बनाया है यह माँ आपको आशिरवात देती है आपकी सदा विजय होगी यह भूजंग भूशन आपके रुत्रांशने तो आपके समान ही नाग को धारन कर लिया है नाग मेखला अफ्तार धारन कर लिया है अनुमान में युवराज हनुमान मेरे पुत्र पंच फन को आपने अपने देह पे धारन करके नाग मेखला रूप धारन किया है यह माँ आपके कृत्तर क्या है मैं आपको आशिरवात देती हूँ कि आपके इस नाग मेखला सरूप को जो भी स्मरन करेगा उसे कोई भी सर्फ बादा कभी नहीं आएगी पंचपन तुम्हारी मा की मम्ता ने तुम्हें रक्षित किया है उनका वचन निभाने के लिए तुम्हें अपने रक्षित सीवरिती को त्याग देना होगा त्याग करके सच्चाई और न्याए के मार्ग पर चलना होगा हनुमान आपके इस पर्श मात्र से ही मेरे पुत्र में परिवर्दन आ गया है यह माँ आपको चट-चट नमन करती है मेरा भी नमन सुएकार कीजिये हनुमान जिन पिता की आग्या से मैंने विश पी लिया था उन पिताने मुझे एक सीख भी दी थी कि बुराई को अच्छाई से ही जीता जा सकता है जो अच्छे होते हैं उनसे तो सब अच्छा वेहवार करते ही है किन्तु जो बुरे होते हैं उनसे अच्छाई करो तो वो भी अच्छे बन जाते हैं जय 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 लगता है पिताशी के साथ साथ सबी स्रस्थ हो गए पिताश्री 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 इकाई क्या हो रहा है इन सबको बलपल पलपल यह क्या होने लगा इन लोगों को सब मुर्चित क्यों हो रहे हैं यह क्या हो रहा है सब स्वस्तों लग रहे थे ये एकाई क्या होने लगा पिताशी हनुमान अब जो सोच रहे हो वो सत्य है ये सब विश्का ही दुस्प्रभाव है मैंने इसे समझाया था कि तुम्हारे विश्का परिनाम बहुत ही भायानक होगा तुम अपने विश्का परियोग केवल अपने प्रान बचाने में करना परंत ये नहीं समझा ये सब इसी का परिनाम है जो आज सभी के प्रान संकट में आ गए है हाँ मेरे ही विश्क से ये सब विशाक्त हुए किन्तु बड़े ही दुख के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि मैंने इस विश्क के प्रभाव से मुक्त नहीं कर सकता ये सब किसी पर अपने विश्क का प्रभाव तो नहीं डाल सकेंगे किन्तु जो विश्क इनके भीतर गया है वो इनके प्राण हर लेगा बस कुछ समय और ये जीवित रहेंगे हे भगवान, इनकी ये ही दशा रही तो अनर्थ हो जाएका किस से उचार कर आओ इनका ये सब ऐसे ही संकट में पड़े हुए किन्तु कोई तो अपचार होगा इनका बोलो पंच्पन, कोई तो अपचार होगा क्या हुआ पंच्पन, बता क्यों नहीं रहे हो, क्या है कोई उपाए हाँ, उपाए तो है किन्तु ना होने के समान देट्य गुरु शुक्राचारी वही इस विश्च का उपचार अपने संजीवनी विद्ध्या से कर सकते हैं तो देट्य गुरु शुक्राचार है तो अशुरों और देवताहों के गुरु है वो किसी भी परिस्तिती में इनका उपचार नहीं करेंगे कुछ कोई अन्य उपाई भी तो होगा तो मैं कैसे अपने पिता को सकुषल अपने साथ ले जा पाऊंगा कैसे सभी सुमेरु वास्यों की रक्षा कर अपना युवराज धर्म निभाऊंगा हे प्रभु हे बोले बाबा कोई तो अपाय होगा जिससे मैं इन्हें स्वस्त कर पाऊं प्रणाम देवगुरु प्रणाम देवगुरु ग्रियास्पती आइश्मान भाव इस विश का एक उपाय है हनमा यह उपाय है प्रवाल दूइप प्रवाल दूइप प्रवाल दूइप किन तुह जाकर लोटना तो असंभाव है रामभक्त महाबली हनुमान को जानना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें